स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A R career point में। आज एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण टेस्ट होने जा रहा है आपके क्लास टेंथ के साइंस का। इस टेस्ट में हम लोग आपके मॉडल पेपर साइंस की चर्चा करेंगे, जिसमें सिर्फ ऑब्जेक्टिव प्रश्न लिया गया है और ये सभी प्रश्न आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स से दस प्रश्न आपको इस टेस्ट में मिल जाएंगे, केमिस्ट्री से दस प्रश्न और बायोलॉजी से आपके दस क्वेश्चन मिलने वाले हैं। और सबसे महत्वपूर्ण और खास बात कि सभी चैप्टर्स, अर्थात कि फिजिक्स में आपको जितना चैप्टर पढ़ना है उससे, केमिस्ट्री में आपको जितना चैप्टर पढ़ना है उससे, बायोलॉजी में जितना चैप्टर पढ़ना है, सब चैप्टर से एक या दो प्रश्न जो सबसे महत्वपूर्ण है, जो हर साल परीक्षा में जिनके आने की संभावना बनी रहती है, वही प्रश्न हम लोग चर्चा करेंगे। तो आप आज के टेस्ट देते समय दो बातों का ध्यान रखिएगा। पहला बात कि आप एक एक प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में देते जाइएगा, चाहे आप कभी भी टेस्ट को देखें। और साथ ही साथ दूसरा कि नीचे कमेंट बॉक्स में जब टेस्ट खत्म होगा तो इसका अपने नाम के साथ बताइएगा आपका तीस में से कुल कितना प्रश्न सही हुआ। ऐसे हमको भी पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस स्तर पे पहुंच चुकी है। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात जो टेस्ट में आपको ख्याल रखना है कि मैंने बताया कि सभी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के चैप्टर से प्रश्न है, तो आपको यहाँ पे ये भी क्लियर हो जाएगा कि आपका कौन-कौन चैप्टर की तैयारी पूर्ण है जिसका आंसर आप दे पा रहे हैं, और जिस जिस क्वेश्चन का आंसर आप नहीं दे पा रहे हैं और जिस जिस चैप्टर से है तो उसको आप लोग जरूर तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि सभी प्रश्न अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो यदि आज का टेस्ट आप देने के लिए तैयार होंगे तो क्लास को लाइक कर दीजिए, आप चाहे कभी भी देखें इस क्लास को जरूर लाइक कर दीजिएगा। चलिए एक एक प्रश्न मैं आपके सामने रखूंगा, आंसर दे दीजिएगा, अगर नहीं मालूम होगा तो याद करते जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए इंस्ट्रक्शन लिखा है कि ये प्रश्न अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, आपको इसको याद करते चलना है। तो पहला प्रश्न आ गया फिजिक्स से। पहले हम लोग दस प्रश्न फिजिक्स से चर्चा करेंगे, तो अपने दिमाग में फिजिक्स के सारे कॉन्सेप्ट लाइए और पहले नंबर क्वेश्चन का आंसर देखिए, बड़ा ही आसान और महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन उत्तल दर्पण की फोकस दूरी है जिसकी वक्रता त्रिज्या बत्तीस सेंटीमीटर है। कह रहा है एक उत्तल दर्पण आपको दिया गया है जिसकी वक्रता त्रिज्या बत्तीस सेंटीमीटर, तो उसकी फोकस दूरी आपको बताना है। जल्दी से फास्ट आंसर कमेंट कीजिएगा, थोड़ा सा मैं आपको समय दे रहा हूं, सोचिए और आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पे आप जानते हैं F बराबर होता है R बटा टू। फोकस दूरी को निकालने के लिए वक्रता त्रिज्या में दो से भाग देते हैं। उत्तल दर्पण की बात हो रहा है तो प्लस में आंसर आएगा, तो बत्तीस में दो से भाग दे दीजिएगा, सोलह सेंटीमीटर राइट आंसर हो गया। एक एक प्रश्न का ध्यान से समझकर आंसर कमेंट कीजिए। अभी फिजिक्स से हम लोग चर्चा करें। दूसरा नंबर महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया आपके बोर्ड परीक्षा के लिए, कह दर्पण का सूत्र है। दर्पण सूत्र आपको बताना है, जानते हैं आप दो सूत्र सीखे होंगे, दर्पण सूत्र और लेंस सूत्र। जल्दी से फास्ट आंसर कमेंट कीजिए, आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि दर्पण का सूत्र क्या है। तो इसका आंसर आपको पहले नंबर पे मिल जाने वाला था कि ऑप्शन ए एक बटा भी प्लस एक बटा यू बराबर एक बटे में एफ। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक एक प्रश्न का आंसर दीजिएगा ध्यान से और नहीं तो याद करते चलिए। तीसरा प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, जल्दी से फास्ट आंसर कमेंट कीजिएगा, बड़ा ही आसान और महत्वपूर्ण प्रश्न है। कह रहा है मानव नेत्र के किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। आपको बतलाना है कि मानव नेत्र के किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। तो ध्यान से देखिए, ऑप्शन दिखाई दे रहा है कॉर्निया, परितारिका, पुतली, दृष्टिपटल। तो किस भाग पे बनता है? दृष्टिपटल। राइट आंसर हो जाएगा रेटिना, अर्थात कि option D is right answer question number three का। चलिए चौथे नंबर प्रश्न देखिए और आंसर कमेंट कीजिएगा। कह रहा है नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाने से उत्पन्न होता है। यदि आपका नेत्र का समंजन क्षमता घट जाता है, कम हो जाता है, तो कौन सा दृष्टि दोष उत्पन्न होता है आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन है निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से फास्ट आंसर कमेंट करना है आपको। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जरा दृष्टि दोष। कौन दोष उत्पन्न होता है? जरा दृष्टि दोष। चलिए पांच नंबर प्रश्न आगे आपके इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से मैंने बताया कि मैं हर चैप्टर के महत्वपूर्ण प्रश्न को कवर किया हूं, यहां पे ध्यान से देखिएगा। कह रहा है आपसे एक, दो और तीन ओम के तीन प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो आप जानते हैं हम प्रतिरोध को दो क्रम में जोड़कर आपको जो सिलेबस में पढ़ना है, पहला है श्रेणी क्रम, दूसरा है समानांतर क्रम। तो जब श्रेणी क्रम में हम जोड़ते हैं तो समतुल्य प्रतिरोध निकालने के लिए फार्मूला सिंपल सा हो जाता है, R one plus R two plus R three, और यदि आप समानांतर क्रम में जोड़ेंगे तो आपका फार्मूला मिल जाएगा वन बटा आर वन प्लस वन बटा आर टू प्लस वन बटा आर थ्री। तो आर वन, आर टू और आर थ्री आपको करना है क्योंकि श्रेणी क्रम पूछा है, तो दो एक तीन और तीन छः, ऑप्शन देखिए डी पर दिखाई दे रहा है आपको छः, तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, छह नंबर प्रश्न को समझिए और आंसर दीजिए, नहीं मालूम है तो याद करते चलिएगा। कह रहा है विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है। आपसे पूछा है कि पोटेंशियल डिफरेंस का एसआई मात्रक क्या होता है, what is the SI unit of potential difference. आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कह रहा है वाट, वोल्ट, जूल, एम्पियर। बड़ा आसान प्रश्न है, आपसे परीक्षा में चाहे पूछे विभवांतर चाहे पूछे आपका विभव, आपको हमेशा आंसर टिक करना है वोल्ट। भी क्या होता है इसका एसआई मात्रक? भी अर्थात कि वोल्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेवन नंबर प्रश्न ध्यान से देखिएगा। कह रहा है विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं। इसमें से कौन सी युक्ति है जो विद्युत धारा अर्थात कि आपके इलेक्ट्रिक करंट को उत्पन्न करती है? जनित्र उत्पन्न करता है कि मोटर की एमीटर की गैल्वेनोमीटर? तो आप जानते हैं जनरेटर अर्थात कि विद्युत जनित्र विद्युत धारा को उत्पन्न करता है, तो ए इज राइट आंसर हो जाएगा आपके सेवन नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़ते हैं, आठ नंबर प्रश्न पे ध्यान देकर आंसर कमेंट कीजिएगा। कह रहा लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या है। आपसे पूछ रहा है कि जब शॉर्ट सर्किट हो जाता है अर्थात कि लघु पतन हो जाता है तो उस समय विद्युत धारा का मान कम हो जाता है या परिवर्तित नहीं होता, या बहुत अधिक बढ़ जाता है या निरंतर परिवर्तित होते रहता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। नहीं मालूम होगा तो याद कर लीजिए, इसका सही आंसर हो जाएगा एट नंबर प्रश्न का ऑप्शन सी, बहुत अधिक बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, नौ नंबर प्रश्न पे ध्यान केंद्रित कीजिए। कह जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत क्या है। पूछ रहा है आपसे कि जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत क्या है। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा, ध्यान से देखिए, ना ही नाभिकीय संलयन होगा, ना ही चंद्रमा, ना ही सूर्य, तो इसमें से क्या होगा, इनमें से कोई नहीं। D is right answer of question nine. चलिए आगे बढ़ते हैं, टेन नंबर प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, बड़ा ही महत्वपूर्ण और आसान सा प्रश्न है। कह रहा है ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है। पूछ रहा है आपसे कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है। ऑक्सीजन है, एन एच टू है, सी ओ टू है, एन टू, एन टू है। तो कौन सा है जानते हैं आप, कार्बन डाइऑक्साइड। इसमें कुछ आपको सोचना नहीं है, ऑप्शन सी राइट आंसर कर दीजिए, अर्थात कि कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए बढ़ते हैं, ये तो दस प्रश्न जो अभी हम चर्चा किए हैं ये सभी फिजिक्स के प्रत्येक चैप्टर से लिए गए थे, अर्थात कि हंड्रेड परसेंट फिजिक्स के सिलेबस हम लोग कवर किए हैं। अब हम आपके लिए आएंगे, ग्यारह नंबर प्रश्न रख रहे हैं और वो केमिस्ट्री से प्रश्न है। उसके पहले आप अपने दिमाग को स्विच करके घुमाकर आप ले जाइए केमिस्ट्री में, तब तक के लिए आपके लिए एक ज़रूरी सूचना।
डियर स्टूडेंट्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें। हमारे इस चैनल पर क्लास नाइन्थ, क्लास टेंथ की मैथ्स के chapter wise live classes, matric और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के लिए सभी विषयों के chapter wise important objective questions और उनके PDF के साथ साथ और भी बहुत कुछ उपलब्ध है, वो भी बिल्कुल मुफ्त। अब आप बिना किसी कोचिंग ट्यूशन के भी बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी घर बैठे आराम से कर सकते हैं। धन्यवाद।
चलिए आगे बढ़ते हैं और केमिस्ट्री से प्रश्न शुरू करेंगे हम यहाँ से। तब तक जो भी बच्चे अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं जरूर आप लोग लाइक कर दीजिए, क्योंकि यदि आप ज़्यादा लाइक करते हैं तो हम ऐसे ही आपके लिए संपूर्ण चैप्टर से लगातार टेस्ट जारी रखेंगे। चलिए केमिस्ट्री से पहला प्रश्न बट आपके आज के टेस्ट का ग्यारह नंबर प्रश्न आ गया आपके सामने, ध्यान से देखिए और आंसर कमेंट कीजिए। कह रहा है आलू चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी रहती है। आपसे पूछा है कि आलू चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी रहती है। यदि आप केमिस्ट्री का पहला चैप्टर पढ़े होंगे केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, तो उसी से प्रश्न लिया गया है कि ताकि चिप्स खराब नहीं हो इसलिए हम आलू की थैली में नाइट्रोजन गैस भर देंगे, अर्थात कि बी इज राइट आंसर हो गया। ऑप्शन बी पर आपको नाइट्रोजन लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए ट्वेल्व नंबर प्रश्न पे ध्यान दीजिए, बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन द्विविस्थापन अभिक्रिया, आपसे पूछ रहा है कि द्विविस्थापन अभिक्रिया कौन है, ध्यान से ऑप्शन देखिए।
ऑप्शन देखकर जल्दी से आंसर कमेंट कीजिएगा जिनको मालूम होगा, जिनको नहीं मालूम है याद कर लीजिए। ऑप्शन सी जो लिखा है A G N O three plus N A C L, A G C L plus N A N O three, अर्थात कि सी राइट आंसर होगा। यही द्विविस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है। चलिए आगे बढ़ते हैं तेरह नंबर प्रश्न, बड़ा महत्वपूर्ण और बिल्कुल आसान प्रश्न है। कह उदासीन विलयन का मान क्या होता है? आपसे पूछ रहा है कोई विलयन यदि उदासीन हो तो उसका पीएच मान क्या होगा। यहाँ पे क्या होना चाहिए, पीएच मान क्या होगा। आपसे पूछ रहा है कि कोई विलयन उदासीन है तो उसका पीएच मान आप बता दीजिए क्या होगा। तो आप जानते हैं उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है, तो इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। और एक प्रश्न का आप और जवाब दीजिए यहाँ पे कि जल का, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है। तो शुद्ध जल का भी पीएच मान, शुद्ध जल उदासीन होता है तो उसका पीएच मान सात होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं आपके लिए चौदह नंबर प्रश्न, फोर्टीन नंबर प्रश्न आज के टेस्ट का। तो चौदह नंबर प्रश्न कह रहा है जल में घुलनशील क्षारक कहलाते हैं। आपसे पूछा है जल में घुलनशील क्षारक क्या कहलाते हैं। तो चौदह नंबर प्रश्न का आंसर कमेंट में बताइएगा क्या कहलाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्षार कहलाते हैं। क्षार और क्षारक में यही अंतर होता है, इस बात को समझ लीजिए कि जो क्षारक होते हैं, क्षार होते हैं, वैसे क्षारक होते हैं जो जल में घुल जाएंगे, तो इसलिए क्या आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर प्रश्न, देखिए ध्यान से क्या कह रहा है, किस धातु को चाकू से सरलता से काटा जा सकता है। आप जानते हैं धातु की प्रॉपर्टीज कहता है कि सभी धातु कठोर होती है, बट आपसे पूछा है कि कौन सा धातु इतना मुलायम है जिसको चाकू से भी हम आसानी से काट सकते हैं, लोहा को कि तांबा को कि कैल्शियम को कि सोडियम को। तो हर कोई जानता है टेंथ का स्टूडेंट कि इसका सही आंसर आपको करके आना है परीक्षा में, option D sodium is right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं सिक्सटीन नंबर प्रश्न, फिर वहीं आ गया अधातु, वो प्रश्न था पंद्रह नंबर आपके धातु के अपवाद से, ये पूछ रहा है अधातु की। आप जानते हैं जनरली अधातु विद्युत की कुचालक होती है, बट कह रहा है कौन सा ऐसा अधातु है जो विद्युत का सुचालक है, अर्थात कि जिससे विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो इस प्रश्न का आंसर जल्दी से बताइएगा यदि मालूम होगा तो, नहीं मालूम है तो याद कर लीजिए बी, अर्थात कि ग्रेफाइट एक ऐसी अधातु है जो विद्युत का चालन करती है, अर्थात कि विद्युत की सुचालक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सत्रह नंबर प्रश्न, एक एक प्रश्न का आंसर देते चलिएगा। सत्रह नंबर प्रश्न कह रहा है एल्केन में कार्बन परमाणुओं के बीच रहता है, एल्केन में कार्बन परमाणु के बीच क्या रहता है, पूछ रहा है आपसे एफ ई रहता है कि सी यू रहता है कि एन आई रहता है कि एस बी रहता है। सभी तत्वों के नाम है, आपसे पूछ रहा है क्या रहता है। तो क्या रहता है एल्केन परमाणु के बीच, तो एफ ई रहता है। क्या रहता है, एफ ई, अर्थात कि ऑप्शन ए सही आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं एटीन नंबर प्रश्न पे ध्यान दीजिएगा, बड़ा आसान और महत्वपूर्ण प्रश्न है। कह रहा है कार्बन हाइड्रोजन से संयोग कर बनाता है, कार्बन जो है हाइड्रोजन के साथ मिलकर क्या बनाता है, आपसे पूछा आयनिक यौगिक बनाएगा या हाइड्रोकार्बन बनाएगा या हैलोजन बनाएगा या अम्लराज बनाएगा। तो आप जानते हैं कार्बन और हाइड्रोजन जब संयोग करते हैं तो हाइड्रोकार्बन बनता है, अर्थात कि ऑप्शन बी सही आंसर होगा और हाइड्रोकार्बन आपका चैप्टर भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 19 नंबर प्रश्न बड़ा ध्यान से देखिएगा, बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है। कह रहा है अष्टक का नियम, अष्टक का नियम डाल्टन ने दिया, न्यूलैंड्स ने दिया, मेंडलीफ ने दिया, डोबेराइनर ने दिया। तो किसने दिया था? तो देखिएगा यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, ए में है डाल्टन। आप जानते हैं डाल्टन का परमाणुवाद सिद्धांत अर्थात कि परमाणु से संबंधित नियम दिया था। वहीं न्यूलैंड्स जो है अष्टक का सिद्धांत दिया था, तो यही होगा, अर्थात कि ऑप्शन बी सही आंसर होगा। और ऑप्शन सी पूछा जाए मेंडलीफ, तो इसने आधुनिक आवर्त सारणी दिया था। और डोबेराइनर पूछा जाए तो इसने आपके आवर्त के त्रिक सिद्धांत दिया था। ये सभी सिद्धांत दिए हैं वैज्ञानिक, लेकिन इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, 20 नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या होती है। आपसे पूछ रहा है आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या होती है, तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा आपको बताना है। 9 वर्ग है आधुनिक आवर्त सारणी में मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, या 18 है कि 11 है कि 10 है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 18। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यदि आपको आंसर दे रहे होंगे तो क्लास को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पे हम आते हैं बायोलॉजी, 20 प्रश्न हम लोग आपकी चर्चा कर चुके हैं, 10 आपके फिजिक्स और ये 10 आपके केमिस्ट्री के सभी चैप्टर से लिए गए थे। अब चलिए बात करते हैं बायोलॉजी का पहला प्रश्न, बट आज के टेस्ट का 21 नंबर प्रश्न आपके सामने रख रहा हूं, ध्यान से देखिए क्या कह रहा है। मैग्नीशियम पाया जाता है, मैग्नीशियम कहाँ पाया जाता है आपसे पूछ रहा है, जल्दी से बताइएगा आंसर यदि मालूम होगा तो। तो मैग्नीशियम क्लोरोफिल में पाया जाता है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। यहाँ पे कुछ एक सूचना है आपके लिए, ध्यान दीजिएगा। ये हम क्लास टेंथ के साइंस का ऑब्जेक्टिव प्रश्न डिस्कस करने की श्रृंखला हम लोग बहुत चैप्टर वाइज पहले से कर रहे हैं। यदि आप वो सभी क्लासेस नहीं देखे होंगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देखिएगा, हमने प्लेलिस्ट तैयार कर दिया है क्लास टेंथ के हर जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है, जितने भी वीडियोज अवेलेबल हैं आप देख कर तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लोग संपूर्ण सिलेबस से डिस्कस कर रहे हैं। पीछे हम लोग एक एक चैप्टर से डिस्कस किए, तो वहां से आप क्लासेस देखकर जरूर समझ लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, 22 नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, कूटपाद किसमें पाया जाता है आपसे पूछ रहा है। कूटपाद किसमें पाया जाता है, बड़ा आसान प्रश्न आपके बायोलॉजी से लिया गया, जल्दी से बताइएगा किसमें पाया जाता है, 22 नंबर प्रश्न। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अमीबा में। आप जानते हैं अमीबा जो है अपना भोजन कूटपाद की सहायता से ही पकड़ता है, तो इसलिए सही आंसर हो गया option C is right answer of question 22। चलिए आगे बढ़ते हैं, 23 नंबर प्रश्न आपके बायोलॉजी से तीसरा प्रश्न है। कह रहा है ऑक्सीन है, ऑक्सीन क्या आपको बतलाना है, वसा है, एंजाइम है, हार्मोन है, कार्बोहाइड्रेट है, क्या है आप बताइएगा कि ऑक्सीन क्या है।
तो ऑक्सीन हार्मोन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ेंगे, अब 24 नंबर प्रश्न का आप आंसर देने का प्रयास कीजिए। कह रहा है एंड्रोजन है, एंड्रोजन नर हार्मोन है, मादा हार्मोन है, पाचक रस है कि इनमें से कोई नहीं है, आपको बतलाना है। तो 24 नंबर प्रश्न यदि परीक्षा में आ जाए कि एंड्रोजन क्या है तो रट जाइएगा, नर हार्मोन है। क्या है? नर हार्मोन है, अर्थात कि मेल हार्मोन है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो गया। चलिए 25 नंबर प्रश्न देखिए, बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए 25 नंबर प्रश्न कह रहा है मनुष्य के युग्मक में गुणसूत्र की संख्या, आपको बतलाना है कि मनुष्य के युग्मक के गुणसूत्र की संख्या क्या है, नंबर ऑफ गुणसूत्र कितने होते हैं। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा, हर कोई जानता है, ऑप्शन बी 46, अर्थात कि 23 जोड़ा, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। आज जोड़ा में पूछता तो ऑप्शन ए राइट आंसर होता। चलिए आगे बढ़ेंगे, 26 नंबर प्रश्न देखिएगा, कह रहा है फूल में नर जनन अंग है। फूल में आप नर और मादा भाग, तो आपसे पूछा है कि नर जनन अंग कौन है, आपको बतलाना है। तो इसका सही आंसर हो गया आपका ऑप्शन ए पुंकेसर जो है फूल का नर जनन अंग होता है। क्या होता है? पुंकेसर। याद करते चलिए एक एक प्रश्न। चलिए 27 नंबर प्रश्न देखिए, बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न, यदि आप क्वेश्चन बैंक पढ़ते होंगे तो आपको मालूम होगा कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है। कह रहा है मेंडल ने अपने प्रयोग में किस पौधे का चयन किया था? जानते हैं मेंडल ने प्रयोग किया था अनुवांशिकता से संबंधित, तो किस पौधे पर प्रयोग किया था? मटर पर, सेम पर, चना पर कि सभी पर? आपसे पूछ रहा है, तो जल्दी से आंसर अगर मालूम होगा तो बताइएगा, नहीं मालूम है तो याद कर लीजिए मटर पर। मेंडल ने अपने अनुवांशिक संबंधी प्रयोग किस पे किया था? मटर के पौधे पर, तो ऑप्शन ए सही आंसर हो गया। 28 नंबर प्रश्न पे ध्यान दीजिए, कह रहा है पुरुष जीन कौन है? निम्नलिखित में से पूछ रहा है कि पुरुष जीन संगठन होता है, एक्स एक्स है कि एक्स वाई है कि सिर्फ एक्स है कि सिर्फ वाई है, तो क्या है? एक्स वाई। बड़ा आसान प्रश्न है, पुरुष में क्या पाया जाता है? एक्स वाई, अर्थात कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो गया। 29 नंबर प्रश्न देखिए, आज का टेस्ट का बायोलॉजी से 9 नंबर प्रश्न है, कह रहा है ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु हैं? तो आप जानते हैं ओजोन का फार्मूला ओ थ्री होता है, तो कितने परमाणु हैं? 3, अर्थात कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो गया। चलिए 30 नंबर प्रश्न पे ध्यान दीजिएगा, कह रहा है स्त्री जीन संगठन होता है। यहाँ पे देखिए पुरुष पूछा था, यहाँ पे पूछा है स्त्री, तो पुरुष में एक्स वाई तो स्त्री में एक्स एक्स, अर्थात कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो गया। चलिए यदि आप 30 प्रश्न में से आपका कितना प्रश्न सही हुआ है नीचे जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाइएगा और क्लास को लाइक कर दीजिएगा, और फिर आगे आप क्या चाहते हैं इसके बारे में बताइएगा, वैसे क्लासेस में आपके लिए लाने का प्रयास करूंगा। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए और खूब पढ़ाई कीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।